हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप सब। आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Vijay Kalia CITS में। दोस्तों, जिन छात्रों को अपनी पसंद का कॉलेज नहीं मिला है उनके पास अब क्या ऑप्शन है। दूसरा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किन छात्रों को कराना चाहिए, किन को नहीं कराना चाहिए, और CITS सेकंड राउंड काउंसलिंग में कौन स्टूडेंट पार्टिसिपेट कर पाएगा। अगर आपको कॉलेज अलाउट हुआ है, अगर आपको सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट करना है तो आपको क्या करना होगा, इन सभी को लेकर हम इस वीडियो में बात करेंगे, क्योंकि इस रिगार्डिंग बहुत सारे स्टूडेंट के डाउट है। तो देखिए दोस्तों, जिन स्टूडेंट ने अभी तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया वो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर ले। टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करने के लिए आपको सिंपली टेलीग्राम ऐप पर जाकर सर्च कर लेना है at the rate way to right. जैसे आप सर्च करोगे Vijay Kalia CITS के नाम से टेलीग्राम चैनल आ जाएगा, उसको ज्वाइन कर लेना है। दूसरा, इलेक्ट्रीशियन ट्रेड वाले स्टूडेंट के लिए टेलीग्राम चैनल है, उन्हें टेलीग्राम ऐप पर जाकर सर्च कर लेना है at the rate C I T S electrician. जैसे ही सर्च करेंगे CITS इलेक्ट्रीशियन दो हज़ार तेईस चौबीस के नाम से टेलीग्राम चैनल आ जाएगा, उसको ज्वाइन कर लेना है। बाकी जितने भी स्टूडेंट इस चैनल पे नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, और उनको जानकारी अच्छी लगती है तो वीडियो को लाइक कर देना। अगर आपका फिर भी कोई डाउट रह जाता है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। अब देखिए दोस्तों, जो student CITS second round counselling बिना किसी मिस्टेक के अच्छे से करना चाहता है वो हमसे जुड़ सकता है, हमारा काउंसलिंग प्रोग्राम ज्वाइन कर सकता है। काउंसलिंग प्रोग्राम ज्वाइन करने के लिए आपको सिंपली इस WhatsApp No. पे मैसेज करना है। और हाँ दोस्तों, ये काउंसलिंग प्रोग्राम पेड है और इसकी बहुत ज़्यादा फीस नहीं है, बहुत कम फीस में आपकी काउंसलिंग अच्छे से कर दी जाएगी। अब देखिए, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि भाई जिन छात्रों को अपनी पसंद का कॉलेज नहीं मिला है। देखिए दोस्तों, अगर आपको आपकी पसंद का कॉलेज नहीं मिला है तो आपके पास दो ऑप्शन है। दो ऑप्शन क्या है, एक तो आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा सकते हो, दूसरा क्या है, सेकंड राउंड काउंसलिंग में आप पार्टिसिपेट कर सकते हो। सेकंड राउंड में अगर आपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा लिया, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद आपकी सीट लॉक हो जाएगी, यानी आप सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट नहीं कर पाओगे। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद आप सिर्फ ट्रांसफ़र राउंड के लिए एलिजिबल हो जाओगे, जो ट्रांसफ़र राउंड है, ठीक है। अगर माने चलो बहुत सारे स्टूडेंट के डाउट है कि सर मैं तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं कराना चाहता, मैं तो सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट करना चाहता हूँ। अगर आप सेकंड राउंड में पार्टिसिपेट करना चाहते हो तो बस उसका सिर्फ सिंपल एक ही तरीका है कि आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं करानी है। जो स्टूडेंट ट्रांसफ़र राउंड में पार्टिसिपेट करना चाहता है उसको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने पड़ेंगे। जो ट्रांसफ़र का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, कौन उसमें बैठ पाएगा कौन नहीं, उसको लेकर प्रॉपर एक वीडियो आ जाएगी कल, ठीक है। तो आपको देखना है कि भाई मुझे ट्रांसफ़र राउंड में बैठना है तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराने पड़ेंगे। अगर आप चाहते हो कि मुझे तो ये कॉलेज पसंद का नहीं मिला है, मैं तो सेकंड राउंड में ही ट्राई करूँगा, तो फिर आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं कराना है।
ठीक है, तो मेरे हिसाब से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन को लेकर आपका डाउट क्लियर हो गया होगा। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किन छात्रों को कराना है? जो ट्रांसफ़र राउंड में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं। ठीक है, जो ट्रांसफ़र राउंड में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं सिर्फ वो ही डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराए। और ध्यान रखना, जब आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा लोगे तो सेकंड राउंड के लिए एलिजिबल नहीं हो, इस बात का ध्यान रखना। वो सीट आपकी फिक्स हो जाएगी। अगर ट्रांसफ़र के थ्रू मिल चेंज हो जाता है तो अच्छी बात है, नहीं वो सीट तो आपकी है। अब देखिए बात कर लेते हैं कि CITS सेकंड राउंड काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना है तो क्या करें। उसका सिंपल तरीका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन ना कराए। दूसरी बात, इस CITS सेकंड राउंड काउंसलिंग में कौन-कौन बैठेगा, क्या काउंसलिंग फीस दोबारा लगेगी या नहीं लगेगी, इसको लेकर भी बात कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, जो जिन स्टूडेंट को कॉलेज अलाउड नहीं हुआ है भाई वो बैठ पाएंगे। और दूसरे जो फर्स्ट जो राउंड था, फर्स्ट राउंड में जिन्होंने पार्टिसिपेट नहीं किया था वो स्टूडेंट बैठ पाएंगे। और जिन स्टूडेंट को कॉलेज अलाउट हुआ है और जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन नहीं कराएंगे वो स्टूडेंट भी सेकंड राउंड काउंसलिंग में बैठ सकते हैं। दूसरी बात, अगर आपने काउंसलिंग फ़ीस पे कर दिया है, कितनी, एक हज़ार रुपये, तो आपको दोबारा पे करने की ज़रूरत नहीं है। और जो स्टूडेंट फर्स्ट राउंड काउंसलिंग में फ़ीस पे नहीं कर पाए थे वो भी सेकंड राउंड काउंसलिंग में फ़ीस पे कर पाएंगे, उनको कोई दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है, अब बात कर लेता हूँ कि भाई किन स्टूडेंट को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराना चाहिए या किन को सेकंड राउंड काउंसलिंग में पार्टिसिपेट करना चाहिए। अगर आप ये जानना चाहते हो आपके मार्क्स कितने हैं, ट्रेड क्या है, उस हिसाब से सीट बचेगी या नहीं बचेगी, अगर आप उस तरीके से अपनी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन या जो सेकंड राउंड काउंसलिंग है उसको लेकर डाउट क्लियर करना चाहते हो तो जो हमारा ये डाउट सेशन प्रोग्राम है इसको ज्वाइन कर सकते हो। ज्वाइन करने के लिए आपको जो ये स्कैनर दिख रहा है इस पर आपको नाइन्टी नाइन रुपीज़ पे करने पड़ेंगे। यहाँ से आपका डाउट बिल्कुल क्लियर कर दिया जाएगा कि आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराना चाहिए या फिर आपको सेकंड राउंड काउंसलिंग के लिए जाना चाहिए। यहाँ से आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। ठीक है, अगर आप अपना डाउट क्लियर करना चाहते हो तो सिंपली आपको क्या करना है, नाइन्टी नाइन जैसे आप यहाँ पर पे करोगे उसके बाद व्हाट्सअप नंबर पे आपको स्क्रीनशॉट सेंड करना है पेमेंट के बाद। जब आप सेंड कर दोगे पर्सनल आपको गाइड किया जाएगा आपको क्या करना है। ठीक है, इच्छुक कैंडिडेट पेमेंट के बाद व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपका डाउट है तो भाई आप कमेंट करके पूछ सकते हो, और जिन साथियों ने अभी तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया वो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर ले।